Arrangement of space. अभी हमने फिजिकल डायमेंशन के हवाले से फर्नीचर अरेंजमेंट की बात की। फर्नीचर अरेंजमेंट के साथ एक और बहुत बुनियादी बात है और वो स्पेस है। हम जब क्लासरूम में पढ़ाते हैं तो स्पेस एलोकेशन जो है वो क्या करते हैं, और ये लार्जली जो है ये टीचर के ऊपर डिपेंड करता है and it reflects the teaching style of a teacher. बाज़ टीचर्स जो हैं वो एक जगह पर खड़े होकर पढ़ाना जो है वो पसंद करते हैं और वो स्पेस को यूटिलाइज नहीं करते। इसके बरक्स कुछ ऐसे टीचर्स होते हैं जो मूवमेंट पे यकीन रखते हैं और वो स्पेस का बहुत अच्छा इस्तेमाल करते हैं। तो आपकी अपनी यूटिलाइजेशन ऑफ स्पेस क्लासरूम में और वो स्पेस जो आप स्टूडेंट्स को काम करने के लिए देते हैं, ये दोनों जो हैं ये बेहद ज़रूरी हैं और इन दोनों से एक सक्सेसफुल टीचिंग और लर्निंग का प्रोसेस जो है वो चल सकता है। तो जब आप क्लासरूम में पढ़ाएं तो सबसे पहले तो आपका जो लेसन प्लान है वो डिटरमिन करेगा कि एलोकेशन ऑफ स्पेस जो है वो कहाँ कहाँ पर दरकार है और कैसी दरकार है। That is very very important. इसलिए आप स्टूडेंट्स को ऑर्गेनाइज करें अराउंड टेबल्स अगर वो ग्रुप वर्क कर रहे हैं, और ये भी देखें कि कितने स्टूडेंट्स जो हैं वो ग्रुप की शक्ल में कंफर्टेबली बैठ सकते हैं। आमतौर पर हम ग्रुप वर्क कराने की खातिर बाज़ औक़ात यूं करते हैं कि 10-10, 12-12 बच्चों का एक ग्रुप बना देते हैं। हम जब ये करते हैं तो हम ये भूल जाते हैं कि क्लासरूम में स्पेस कम है, टेबल्स छोटे हैं, चेयर्स जो हैं वो एक दूसरे के साथ टकरा रही हैं और वहां पर इफेक्टिवली स्पेस मैनेज नहीं हो सकती। तो अगर आपने ग्रुप वर्क कराना है तो इस चीज़ का ख्याल रखें कि आप कितने ग्रुप बना सकते हैं। सबसे पहले तो आप क्लासरूम साइज को अपने जहन में रखें और फिर ये जहन में रखें कि आपके क्लासरूम में कितनी टेबल्स और कितनी चेयर्स हैं और इफेक्टिवली कितने ग्रुप्स बन सकते हैं। ज़बरदस्ती जब आप ग्रुप्स बनाते हैं और ज़्यादा स्टूडेंट्स को ग्रुप की शक्ल में बिठा देते हैं तो बाज़ औक़ात प्रॉब्लम्स हो सकती हैं। इसी तरह से जो स्टूडेंट्स हैं वो सही तौर पर कोलैबोरेट नहीं कर पाते। जब वो बहुत क्लोजली बैठेंगे तो जाहिर है कि वो एक दूसरे से टकराएंगे और उससे इफेक्टिवली ग्रुप वर्क या किसी भी और काम, प्रोजेक्ट वर्क या और कोलैबोरेटिव वर्क जो है वो मैनेज नहीं हो पाता। So please ensure that you arrange the space according to the needs of the classroom. Please keep in view the classroom size and according to the classroom size try to manage the space.
इसके अलावा जब आप होल ग्रुप डिस्कशन कर रहे होते हैं तो उसके लिए जो एक यू शेप्ड स्पेस होती है वो ज़्यादा बेहतर रहती है। जब आप यू शेप्ड स्पेस देंगे स्टूडेंट्स को तो एक तो उसका फ़ायदा ये है कि वो सब आपको अच्छी तरह से देख सकते हैं। आप ऐसी पोजीशन लें जो स्टूडेंट्स जो हैं जब वो यू शेप में बैठे हैं तो वो आपको देख सकते हैं, या इवन सर्कल में भी बैठे हैं तो वो आपको देख सकते हैं। होल ग्रुप डिस्कशन के लिए ये ज़रूरी नहीं है कि स्टूडेंट्स जो हैं वो सारा वक्त एक अपनी कुर्सियों पर ही बैठे रहें। एक कंफर्ट लेवल अचीव करने के लिए बाज़ औक़ात टीचर जो है वो क्लासरूम अरेंजमेंट में तब्दीली लेकर आती है और स्पेस एलोकेशन जो है उसको देखते हुए स्टूडेंट्स को कहती है कि आप या ज़मीन के ऊपर बैठ जाएं या यू शेप में बैठ जाएं या let's make a circle on the carpet and discuss. उससे जो है स्टूडेंट्स के मिजाज में भी थोड़ी सी तब्दीली आ जाती है, वो ज़रा फ्रेश हो जाते हैं because you give them space to move around, और उसमें जो है when they talk to you, they talk to you in a more freshening manner rather than you know sitting on the chairs unnecessarily. इसके अलावा जब आप स्टूडेंट्स के साथ आ, कोई इंडिविजुअल काम कर रहे हैं तो ये देख सकते हैं कि आप उनको इंडिविजुअल लर्निंग स्टेशंस दें। ये बेहद ज़रूरी है। जब आप लर्निंग स्टेशंस देते हैं स्टूडेंट्स को तो you ensure that they work with a lot of attention. Learning stations का देना बहुत ज़रूरी है और लर्निंग स्टेशंस जो हैं वो उनकी अपनी डेस्क एंड चेयर्स भी हो सकते हैं, लेकिन उसमें स्पेस अरेंजमेंट ऐसा होता है कि उनको अपने साथ बैठे हुए जो उनके साथी हैं उन, उनसे कोई डिस्टर्बेंस नहीं होती। ये बहुत ज़रूरी है क्योंकि अगर साथ बैठे हुए साथी जो हैं वो पूछते हैं, जबकि नहीं पूछना, जब काम जो है वो फुल अटेंशन से करना है, तो फिर स्पेस इतनी होनी चाहिए that all students can work independently and with a lot of attention.